प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Star Study Centre में स्वागत है। इस वीडियो में हम इंटर कक्षा में संकलित हिंदी पाठ्य पुस्तक के काव्य भाग में संकलित सुमित्रानंदन पंत जी के जीवन परिचय, साहित्यिक परिचय तथा उनकी प्रमुख कृतियों के बारे में जानते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दे, दे रहा है सुमित्रानंदन पंत जी का जीवन परिचय। तो ये परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रश्न किस प्रकार से पूछ सकता है कि आप प्रश्न देखिए, कविवर सुमित्रानंदन पंत का संक्षिप्त जीवन परिचय देते हुए उनकी कृतियों पर प्रकाश डालिए। अथवा इस प्रकार से प्रश्न पूछ सकता है, सुमित्रानंदन पंत का साहित्यिक परिचय देते हुए उनकी कृतियों का उल्लेख कीजिए। तो इस वीडियो में आपको सभी वस्तुओं पर ध्यान से, तथ्यों पर ध्यान देना होगा इस तरीके से। देखिए ये प्रश्न कितना महत्वपूर्ण सन 2013 में, 2014 में, 2015 में, यहाँ इस तरीके से आप प्रश्न देख सकते हैं यहाँ पर किस किस वर्ष में पूछा गया है। सन 2002 में, सन 2003 में, सन 2004 एवं सन 2005 एवं 10 में भी ये इस प्रश्न का चयन परीक्षा में किया गया है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, ये प्रश्न का उत्तर दिया गया है जीवन परिचय। तो प्रकृति के चित्रण के अमर गायक, प्रकृति के चित्रण के अमर गायक कविवर सुमित्रानंदन पंत जी का जन्म 20 मई सन 1900 ईस्वी में संवत उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी को अल्मोड़ा के निकट, अल्मोड़ा के निकट कौसानी नामक ग्राम में, कौसानी नामक ग्राम में, ये जो मैं मार्क कर रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कौसानी नामक ग्राम में हुआ था। जन्म के छः घंटे के बाद ही इनकी माता का देहांत हो गया। पिता तथा दादी के वात्सल्य की छाया में इनका प्रारंभिक लालन पालन हुआ। पंत जी ने सात वर्ष की अवस्था से ही काव्य रचना आरंभ कर दी थी। पंत जी की शिक्षा का प्रथम चरण, पंत जी की शिक्षा का प्रथम चरण अल्मोड़ा में हुआ था, पूरा हुआ। यहीं पर उन्होंने अपना नाम गुसाई दत्त से बदलकर सुमित्रानंदन पंत रख लिया। सन 1919 ईस्वी में पंत जी अपने मंझले भाई के साथ बनारस चले आए। यहाँ पर उन्होंने, यहाँ पर उन्होंने क्वींस कॉलेज में शिक्षा प्राप्त की थी। सन 1950 ईस्वी में ये ऑल इंडिया रेडियो के परामर्शदाता के पद पर नियुक्त हुए। सन उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में ये प्रत्यक्ष रूप से रेडियो से संबद्ध रहे। सरस्वती के इस पुजारी ने 28 दिसंबर सन 1977 ईस्वी में, जो कि विक्रमी संवत 2034 ईस्वी था, को इस भौतिक संसार से सदैव के लिए विदा ले ली। अब यहाँ पर इनका आता है साहित्यिक व्यक्तित्व। किस प्रकार से इनका साहित्यिक व्यक्तित्व था ये भी परीक्षा में लिखना महत्वपूर्ण होता है। तो आप इस तरीके से लिखेंगे जो स्क्रीन पर है। अगर आप चाहें तो इसे नोट्स भी बना सकते हैं, नोट्स के रूप में भी लिख सकते हैं। छायावादी युग के, यहाँ पर युग दिया गया है, छायावादी युग था। छायावादी युग के ख्याति प्राप्त कवि सुमित्रानंदन पंत सात वर्ष की अल्पायु से ही कविताओं की रचना करने लगे। उनकी प्रथम रचना सन 1916 ईस्वी में सामने आई। गिरजे का घंटा नामक इस रचना के पश्चात वे निरंतर काव्य साधना में तल्लीन रहे। सन 1919 ईस्वी में इलाहाबाद के म्योर कॉलेज में प्रवेश लेने के पश्चात इनकी काव्यात्मक रुचि और भी अधिक विकसित हुई। सन 1920 ईस्वी में उनकी रचनाएं उच्छ्वास एवं ग्रंथि प्रकाशित हुई। सन 1921 ईस्वी में उन्होंने महात्मा गांधी जी के आह्वान पर कॉलेज छोड़ दिया और राष्ट्रीय मुक्ति आंदोलन, ये जो राष्ट्रीय मुक्ति आंदोलन था ये बहुत ही महत्वपूर्ण आंदोलन था जिसमें ये भी सम्मिलित हो गए। परंतु अपनी कोमल प्रकृति के कारण सत्याग्रह में सक्रिय रूप से इन्होंने भाग नहीं कर पाए और सत्याग्रह छोड़कर पुनः काव्य रचना में तल्लीन हो गए। उनके सन 1927 ईस्वी में वीणा, सन 1928 ईस्वी में पल्लव नामक काव्य ग्रंथ प्रकाशित हुए। इसके पश्चात सन उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में काला कांकर आकर इन्होंने मार्क्सवाद का अध्ययन प्रारंभ किया और प्रयाग आकर, कहाँ आकर, प्रयाग आकर रूपाभा नामक एक प्रगतिशील विचारों वाली पत्रिका का संपादन प्रकाशन आरंभ किया। सन 1942 ईस्वी के पश्चात वे महर्षि अरविंद घोष से मिले। किससे मिले? महर्षि अरविंद घोष से मिले और उनसे प्रभावित होकर अपने काव्य में उनके दर्शन को मुखरित किया। इन्हें इनकी रचना कला और बूढ़ा चांद, साहित्य अकादमी, लोकायतन, सोवियत और चिदम्बरा पर ज्ञानपीठ पुरस्कार भी प्राप्त हुआ, इनको पुरस्कार मिला। सुमित्रानंदन पंत जी के काव्य में कल्पना एवं भावों की सुकुमार कोमलता के दर्शन होते हैं। इन्होंने प्रकृति एवं मानवीय भावों के चित्रण में विकृत तथा कठोर भावों को स्थान नहीं दिया है। इनकी छायावादी कविताएं अत्यंत कोमल और मृदुल भावों की अभिव्यक्ति करते हैं, कोमल एवं मृदुल भावों की अभिव्यक्ति करती है। इन्हीं कारणों से पंत को प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है। कृतियां इनकी क्या है देख लेते हैं इनकी कृतियों के बारे में। पंत जी बहुमुखी प्रतिभा संपन्न साहित्यकार थे। अपने विस्तृत साहित्यिक जीवन में उन्होंने विविध विधाओं से साहित्यिक रचना की थी। उनकी प्रमुख कृतियों का विवरण कुछ इस प्रकार से नीचे दिया गया है। पहली इनकी रचना है लोकायतन। इस महाकाव्य में कवि की सांस्कृतिक और दार्शनिक विचारधारा व्यक्त हुई है। इस रचना में कवि ने ग्राम्य जीवन और जन भावना कवि ने ग्राम्य जीवन और जन भावना को छंदोबद्ध किया है। दूसरी जो इनकी रचना है यह है वीणा। इनकी रचना, इस रचना में पंत जी के प्रारंभिक प्रकृति के अलौकिक सौंदर्य से पूर्ण गीत संग्रहित है। अन्य जो रचनाएं हैं इनकी आप लिख लीजिए, मुँह जबानी नोट कर लीजिए।
वो है पल्लव, गुंजन, ग्रंथि। अन्य कृतियाँ में इनकी स्वर्णधूलि, स्वर्ण किरण, युगपथ, उत्तरा तथा अतिमा आदि में पंत जी महर्षि अरविंदो के नवचेतनावाद से प्रभावित हैं। युगांत, युगवाणी और ग्राम्या में कवि समाजवाद और भौतिक दर्शन की ओर उन्मुख हुआ है। प्रिय विद्यार्थियों, मैंने डिस्क्रिप्शन में और जो वीडियोस के लिंक हैं जीवन परिचय के आपको दिया है, आप वहां जा करके जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, महादेवी वर्मा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल आदि जी के जीवन परिचय को भी देख सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है प्लेलिस्ट का, सभी प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल पर उपलब्ध होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं आपने, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुंच सके।